यूट्यूबर एलविश यादव का कुबूल नामा सामने आया है फूत्रों के मुताबिक पुलिस के सामने एलविश यादव ने अपने गुनाहों को कुबूल कर लिया है पार्टी में सांप मंगवाने की बात, सांप का जहर मंगवाने का आरोप एल्विश ने पुलिस से एक एक डिटेल अब शेयर कर दी है सोशल मीडिया पर रोशनी बिखेरने वाले एल्विश अब जेल की काली कोटरी में अपने अपराधों का अंजाम भुखतेंगे सेक्टर एक्षावन में होने वाली रेव पार्टी के बारे में क्या आपको जानकारी थी? हाँ जानकारी थी ऐसी पार्टी अक्सर होती रहती हैं पार्टी में साप क्यों मंगवाय गये थे? सापों को भेजवाने में आपका नाम भी सामने आया है रेव पार्टियों में सांपों को भी लाया जाता है पार्टी के लिए सांपों का इंतिजाम आपने किया था राहुल ने मुझे बोला था मैंने सिर्फ उसको सपेरों से कनेक्ट कर पा दिया था सांपों के अलावा जो 20 ml सांप का जहर मिला है उसका क्या करते हैं पार्टी में स्नेक वेमन का कुछ लोग पार्टी के दोरान रशे के दोर पर इस्तेमाल करते हैं सूत्रों के मताविक यूट्यूबर, इंफ्लूएंसर और बिग बॉस OTT2 के विजेता एल्विस शियादों ने पूश्टाच में आरोब कबूल कर लिया है पार्टी में सांप मंगवाने की बात मान ली है सांप का जहर मंगवाने का आरोब भी कबूल कर लिया है और ये भी कबूल कर लिया है कि अन्य आरोपियों से ये रेव पार्टी में मिल चुका था करोड में फॉल्वर्स, लाखों फैर्ट और सोशल मीडिया से करोडों की संपत्ती बना चुके एलविश यादो का ये कबूल नामा ये पताने के लिए बहुत है कि अब उनकी जिन्दगी के कोई साल तो सलाखों के पीछे ही कटने वाले है। पूल नामे के मताबिक पिछले साल 3 नवंबर को लोईडा सेक्टर 51 के एक बैंक के धॉल में सांपों का जहर मोहिया कराया था। फॉरंसिक टीम ने भी इसकी पुष्टी की थी। गिरफतारी के बाद कोट ने एलविश यादो को 14 दिनों की न्याई खिरासत में भीज दिय लगया है। ये वही एलविश यादों हैं जिनका अब कबूल नामा आया है। वरना इससे पहले एलविश सफाई वाला वीडियो बना कर खुद को सांपों के जहर के खेल से जुदा साबित कर रहे थे। लेकिन सवाल है अब आके क्या होगा। नोयडा पोलिस ने एलविश यादों के खिलाफ एंडी पीएस एक्ट की धारा 29 के तहट भी केस दर्च किया है। इस कानून के तहट तब कार्रवाई की जाती है जब कोई ड्रग्स से जोड़ी साजिश में शामिल हो। या मामला ड्रग्स की खरीद फरोक्त से जुड़ा ह इस कानून के तहट दोशी पाय जाने पर कम से कम 6 महीने और ज्यादा से ज्यादा 20 साल की सजा हो सकती है। पोलिस ने 3 नमंबर 2023 को आरोपियों के कब्से से 5 कोब्रा समेत 9 सापों को बचाया था। जात से पता चला कि सभी 9 सापों में वेनम ग्लैंड्स यानी जहर की फर्जी और एक फीजदी भी सच नहीं करार दिया था। अब एलविश ने अपना गुनाह कबूल कर लिया है। मेंका गांधी की संस्था People for Animals यानी PFA ने साप के जहर वाली रेयो पार्टी का बर्दाफाश किया था और तभी से नोईडा पोलिस की नजर एलविश यादो प बलकि रेयो पार्टियों में नश्य के बरती कारोबार की इंसाइड रिपोर्ट में मिलेगी। ये पहली बार नहीं हुआ है। साप और सापों का जहर पुलिस ने पकड़ा है। साप का जहर इतना महंगा है कि इसके कारोबार में अकसर हाई प्रोफाइल लोग ही शामिल मिलते हैं। आपको आगे बताएंगे कि अलविश यादो की सोशल मीडिया की चमक चान्दी का अब ग्या होगा। लेकिन उसके पहले साप के जहर का खेल समझ लीजे जो रेव पार्टी में शान की चीज समझी जाती है। एलविश यादो की गिरफतारी के बाद स्नेक बाइड ड्रग एडिक्शन की खूब चर्चा हो रही है। लेकिन ये बात आम लोगों को समझ में नहीं आ रही है कि जहरीले सापों के विश से कोई कैसे नशा कर सकता है। क्या वो नशा करने के बाद जीवित रह सकता है। ये विश सीधे इनसान के मस्तिश्क पर चोट करता है और उसे एक अलोकिक दुनिया में पहुचा देता है। लेकिन इस जानकारी से जादा ये जानना जरूरी है कि ये बेहत खदरनाक और गहर कानूनी है। इसमें पलक छपकते ही नशा करने वालों की मौत हो सकती है। लेकिन नशे के खारोबार पर इसका असर नहीं होता। हजारों रुपए खर्च कर साप और उसके जहर को रेव पार्टियों में बरुसा जाता है। सापों के साथ खेल का एलविश यादो के कई वीडियो वारल है। एलविश और उसके गैंग के पास जो कोब्रा बरामत किया गया है। उसके जहर की कीमत सुनकर आप शौक जाएंगे। दुनिया में नशे के कारोबार में कोब्रा के विश की भारी डिमांड है। एक रिपोर्ट के मताविक ये विश चार से पांच हजार दॉलर यानी करीब चार लाक रुपए प्रती मिलिग्राम की रेट से बिखता है। इस हिसाब से देखें तो एक कोब्रा के पास 20 करोण रुपए का जहर होता है। एक ठीक ठाक कोब्रा में 620 मिलिग्राम तक विश होता है। अब आप खुद अनुमान लगा सकते हैं कि नोइडा की रेव पार्टी में स्नेक बाइट एडिक्शन का जो केस है। उसके लिए किस हद तक पैसे खर्च किये गए होंगे। लेकिन यहां ये बात भी ध्यान में रखने वाली है कि जो 20 ML जहर पोलिस ने बरामत किया है। वो एल्विश यादो के पास से नहीं बलकि उसके सहयोगी के पास से जब्त किया गया है। पोलिस इस सुवक्त सारे लिंक को जोड़ रही है। लेकिन इस बीच ये भी समझना जरूरी है कि इसके पीछे कुछ और भी बड़ा खेल तो नहीं है। फिसलन वाली सीडियों से तै होती है। लेहाजा गिरने का जांस बहुत जादा होता है। एल्विश यादो ये भूल गए। यहां तक कि खुद को निर्दोश और पाक साप बताने के लिए वीडियो भी बनाते रहे। जबकि उनकी फैंस को भी पता है कि एल्विश और विबाद एक ही सिक्के के दो पहलो है। मार पीट करना, आप अत्ती जनक भाषा का इस्तेमाल कर, दूसरे यूट्यूबर के खिलाफ वीडियो बनाना, या धमकी देना, जैसा की कहा जा रहा है। कि जिस संस्था यानि PFA ने एल्विश के जहर खुरानी गिरोह का परदाफाश किया, उससे भी एल्विश ने धमकी दी है, जिसका केस अलग बन सकता है। खर, फिलहाल तो पुलिस के सामने एल्विश और भी कुछ उगल सकते हैं, जिसकी एक एक डिटेल आप तक पहुँचाने की हमारी गैरंटी है। पूस्टिंग वीडियो बनाकर सबसे ज़्यादा फेमस हुए थे। व्लॉकिंग के आलाबा एल्विश यादो कपड़ों के ब्रैंड सिस्टम क्लोधिंग के मालिक है। एल्विश यादो लग्जरी लाइफ जीते हैं, बड़ी बड़ी पार्टियों में आना जाना है। लेकिन नशे के खेल में एल्विश इस तरह और इतनी गहराई से शामिल हैं। ये जानकर एल्विश के फॉल्वर्स बहुत दुखी है। झाल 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 क्यों है झाल झाल